प्रागर्ति का सबसे खुबसूरत सहर मिर्जापूर दोस्तों, मिर्जापूर में आपको घूमने के लिए एक से बढ़कर एक जगह मिल जाएंगे लेकिन आज यहीं मिर्जापूर फिर से एक बार डूबने की कगार पे आ गया है बार के कार्ण जी हाँ दोस्तो बाड नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं हमारा चैनल आस्था नेचर आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं डूबता हुआ मिर्जापुर का सास्त्री पूल और ओजला पूल और चल रहे लगातार माबिन दवासनी मं का निर्मार कार रहे हैं तो बने रहे हमारे इस वीडियो में और देखते रहे हमारा चैनल आस्था नेचर तो दोस्तो आईए अब हम आपको लेकर चलते हैं सास्त्री पूल के पास और दिखाते हैं कुछ बार के नजारे दोस्तो आप जो यह पूल देख रहे हैं यह है मिर जिमना जी का पानी इस टाइम छोड़ दिया गया है जिसके कारण मिर्जापूर में चारो तरफ पानी ही पानी आपको देखने को मिलेगा आईए चलते हैं कुछ आगे पॉइंट देखते हैं और बताते हैं कुछ और बारी की बाते दोस्तो सास्त्रिपूल का बार आपने देखा काफी खतरनाक काफी भयानज लगा होगा अब हम आपको लेकर चलते हैं ऐसे ही मिर्जापूर के दूसरे पूल के पास जिसे ओजलापूल के नाम से जाना जाता है ओजलापूल बिंद्याचल जाने का मुख्य परवेश्दवार भी कहलाता है ओजलापूल भी अब डूबने की कगार पे है यह उजलापूल दोस्तो मिर्जापूर में एसे कई निर्माड भी है जो कराकृति के बेहतरे नमूने भी है इसी में से एक यह उजलापूल भी है यह पूल बिंद्याचल वा मिर्जापूर को जोड़ता है यह उजलापूल दोस्तो एक दिन की रूई की एक कमाईशे तीन सो पहले इस पूल को बनाय गया था बाहर से आये ब्यापारी चंदा देकर इस पूल का निर्माड तब जाकर पूरा हुआ था बिंद्याचल के महंत परसु रामगिरी ने इस पूल का निर्माड कराये थे अब दोस्तों आपको लेकर चलते हैं एक जलक बिंद्याचल मंदिर की आने वाले शमय में यह मंदिर बहुत ही भब दिखेगा तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो बाढ़ का कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक करे और मेरे चैनल पे अगर पहली बार आये हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ल तो मिलते हैं किसी ऐसे ही दूसरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिन जय भारत